Hello traders and welcome to the studio. Traders, engulfing structure for trading, engulfing structure के ऊपर आज के दिन हम डिस्कशन करेंगे। एक ट्रेडिशनल या कह सकते हैं कि क्लासिकल इंगल्फिंग जब हम लोग पढ़ते हैं, किसी भी बुक में पढ़ोगे या किसी भी वीडियोस वगैरह में देखोगे, जहाँ पर भी आप सीखने की कोशिश करते हो, इंगल्फिंग को लेकर के एक काफ़ी सीधा और सधा हुआ सा स्ट्रक्चर हम लोगों को समझाया जाता रहा है शुरू से ही। एक्चुअली में जो हमने ऑब्जर्व किया है या हमारी जो अपनी रीडिंग है, जो चीज़ें हमने सीखी हैं, इंगल्फिंग को या यूँ कहें कि मदर कैंडल को कोई भी डिस्क्राइब नहीं कर सकता है कि ये बुलिश मदर कैंडल है या फिर ये बियरिश मदर कैंडल है। इंगल्फिंग में भी सेम होगा, ये हमारी इंगल्फिंग में बुलिश इंगल्फिंग है या फिर बियरिश इंगल्फिंग है, कोई कुछ नहीं बोल सकता। हाँ, ये इंगल्फिंग है, ये मदर कैंडल है। आज के दिन जो हम लोग डिस्कशन करेंगे इंगल्फिंग के तीन चार पैटर्न्स को देखेंगे। लाइक सबसे पहला तो हम इसको देखेंगे इंगल्फिंग लोअर टाइम फ्रेम के अंदर, इसका एक एग्जांपल लेंगे। सेकंड हायर टाइम फ्रेम पर। अभी higher and lower time frame पर देखने के बाद में इंगल्फिंग ज़रूरी नहीं है हर बार ये पास ही हो जाती है, कभी-कभी होगा फेल ब्रेकआउट करके ये आपका स्टॉप लॉस हिट करेगी, तो उसका भी एग्जाम्पल लेंगे हम फेल ब्रेकआउट के थ्रू। तीन ये पॉइंट हो गए। अब इसके बाद में सेकंड आता है कि इंगल्फिंग में क्या हमें सिर्फ प्राइस देखना है या हम इसके अंदर वॉल्यूम्स का भी यूज़ कर सकते हैं। एक चीज़ याद रखिएगा, इंगल्फिंग हो या मदर कैंडल हो, अभी इस वक्त जो हम डिस्कशन कर रहे हैं वो इंगल्फिंग के ऊपर हो रहा है और इंगल्फिंग के अंदर Volume का बहुत अहम रोल प्ले होता है। जब हम इंगल्फिंग कैंडल्स के साथ में वॉल्यूम्स को मर्ज कर देते हैं ना, तो कंफर्मेशंस बहुत स्ट्रांग होती हैं। उन वॉल्यूम्स के बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे। देखिए इंगल्फिंग में टाइप्स ऑफ इंगल्फिंग की अगर हम बात करें तो किस कितने तरह की इंगल्फिंग्स हमारे पास होंगी, तो इतने सारे पॉइंट्स हैं जिनको कि आज के दिन हम आपसे डिस्कस करेंगे। टाइप्स ऑफ इंगल्फिंग स्ट्रक्चर से शुरुआत करते हैं। थोड़ी देर पहले भी हमने आपसे कहा कि कोई भी इंगल्फिंग अगर बन रही तो हम नहीं बोल सकते कि वो बुलिश है या बेरिश है। मार्केट में लाइक जब हम पढ़ते हैं, किसी भी बुक को पढ़ते हैं, किसी से समझने की कोशिश करते हैं कि इंगल्फिंग है, अगर हमें ये बताया जाता है कि ये इंगल्फिंग कैंडल है जिसको कि हम बुलिश इंगल्फिंग कैंडल बोल रहे हैं, तो बुलिश इंगल्फिंग कैंडल का मतलब क्या होता है कि ये एक मेरी रेड कैंडल हो जाती है सबसे पहले, जो कि छोटी सी कैंडल होती है, और जो कैंडल इंगल्फ करती है हमारी पिछली कैंडल्स को। ये देखिए पूरी तरह से हमारी नेक्स्ट कैंडल ने प्रीवियस कैंडल को इंगल्फ कर लिया। ये engulfing candle, bullish engulfing candle. क्या ये बुलिश इंगल्फिंग कैंडल होती है? बुलिश का मतलब क्या हुआ कि ब्रेकआउट अपसाइड में ही होगा, प्राइस हमारा ऊपर ही जाएगा, तब तो हम मान सकते हैं कि हाँ ये बुलिश इंगल्फिंग कैंडल है। बट क्या ऐसा ही होता है? अगर बुलिश कैंडल भी बन रही है, बुलिश कैंडल के बावजूद भी प्राइस हमारे नीचे की तरफ टूटता है और नीचे की तरफ ही आपको इसके अंदर के ब्रेकआउट दिख जाएंगे। जरूरी नहीं है नीचे की तरफ ही हो, प्राइस हमारा ऊपर की तरफ भी जा सकता है। कोई नहीं कह सकता कि ये मेरी बुलिश है या बेरिश है। हाँ ये इंगल्फिंग कैंडल है। इसके यूज़ करने के रूल्स क्या क्या होंगे, जैसा कि अगर काफ़ी दिन से वीडियोस आप मेरे देख रहे हो तो मालूम होगा कि सबसे पहले हमारा काम होता है कि डे टाइम फ्रेम पर किस तरह से हमें अपने स्ट्रक्चर्स फाइंड कर लेने हैं, डे टाइम फ्रेम पर किस तरह से हमें लेवल्स अपने आइडेंटिफाई कर लेने हैं, तब जाकर के लोअर टाइम फ्रेम पर हम अपने कंफर्मेशंस लेते हैं। हाँ, एक दो एग्जांपल्स जो हम आपको दिखाएंगे वो डे टाइम फ्रेम के होंगे, जहां पर हम लोग इंगल्फिंग के ऊपर बात करेंगे। इसको देखते हैं, समझते हैं पहले कि बुलिश और बेरिश इंगल्फिंग। तो सबसे पहले तो इस चीज़ को दिमाग से निकाल देना होगा कि कुछ बुलिश या फिर बेरिश टाइप का भी होता है।
हाँ, इंगल्फिंग को लेकर के हम आगे बढ़ते हैं। पहली चीज़, अब कितनी तरह की इंगल्फिंग्स होंगी जो कि मार्केट में हम लोग देख सकते हैं। अब ये चार स्ट्रक्चर्स जो भी हमने ड्रॉ किए हैं, आपको इन चार के अलावा कोई फिफ्थ स्ट्रक्चर्स नहीं दिखाई पड़ेंगे मार्केट के अंदर। अगर इंगल्फिंग आपको फाइंड करनी तो सबसे पहला स्ट्रक्चर क्या मिल सकता है कि फर्स्ट कैंडल मेरी बियरिश है और एक बुलिश कैंडल ने आकर के फर्स्ट रेड कैंडल को पूरी तरह से इंगल्फ कर लिया। क्या ये बुलिश कैंडल हो गई? नहीं, ये बुलिश कैंडल नहीं है, ये इंगल्फिंग कैंडल है। इंगल्फिंग बुलिश इंगल्फिंग नहीं है, ये सिर्फ इंगल्फिंग कैंडल है। प्राइस के ब्रेकआउट्स यहाँ पर अप साइड की तरफ भी आपको देखने को मिल सकते हैं, डाउन साइड की तरफ भी देखने को मिल सकते हैं। So just focus on this type of formations. अब जो सेकंड स्ट्रक्चर है जिसमें फर्स्ट कैंडल मेरी बुलिश कैंडल है और सेकंड कैंडल मेरी बियरिश कैंडल है, पूरी तरह से फर्स्ट वाली कैंडल को इंगल्फ कर लिया। प्राइसेस के ब्रेकआउट डाउन साइड की तरफ भी हो सकते हैं, अप साइड की तरफ भी हो सकते हैं। थर्ड फॉर्मेशन जो आपको देखने को मिल सकती है उसमें फर्स्ट कैंडल भी मेरी रेड है और सेकंड कैंडल भी रेड है, इस तरह की भी फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेंगी। फोर्थ वाली फर्स्ट कैंडल भी बुलिश, सेकंड कैंडल भी बुलिश। फर्स्ट छोटी सी कैंडल को हमारी सेकंड बुलिश कैंडल ने पूरी तरह से इंगल्फ कर लिया है। तो ये चार तरह की फॉर्मेशन आपको मार्केट के अंदर देखने को मिलेंगी। तो ये तो बात हुई type of engulfing structure, how to use volume in engulfing structure. Volume का देखिए क्या रोल प्ले होगा इसके अंदर। ये जितने भी चारों स्ट्रक्चर अभी हमने ड्रॉ किए हैं, चार के चारों स्ट्रक्चर्स में जो कैंडल्स की Volume होंगी, टाइम फ्रेम आपकी मर्जी, आप चाहे जो टाइम फ्रेम यूज़ करो। हम प्रीफर करते हैं वन डे और फाइव मिनट का। ये स्ट्रक्चर भी जो इस वक्त हम आपको बता रहे हैं, हमारे मन में जो टाइम फ्रेम चल रहा है वो फाइव मिनट का है, यानी कि फाइव मिनट के स्ट्रक्चर को हम अपने मन में सोच करके आपको डिस्क्राइब कर रहे हैं। आपका काम होगा इन सिस्टम्स को सबसे पहले तो आप बैक टेस्ट करोगे, उसके बाद में इसको लाइव मार्केट में टेस्ट करोगे, तब जाकर के आप इसके ऊपर थोड़ी बहुत प्रैक्टिस अपनी स्टार्ट। सेकंड कैंडल जो हमारी होती है, फर्स्ट कैंडल की Volume कम होगी और सेकंड कैंडल की Volume ज़्यादा हो। अगर इस तरह का स्ट्रक्चर आपको दिखता है सेम Volume कंफर्मेशंस के साथ में, आप ये मान करके चलो कि ये आपका एक strong structure of engulfing volume candles का होगा। फर्स्ट कैंडल की Volume मेरी कम होगी और सेकंड कैंडल की Volume ज़्यादा होगी। फर्स्ट कैंडल की कम और सेकंड कैंडल की ज़्यादा, फर्स्ट की कम सेकंड की ज़्यादा, फर्स्ट की कम सेकंड की ज़्यादा, जैसा कि यहाँ पर हमने ड्रॉ किया है। ये तो पूरा का पूरा आपका type of engulfing structure and how to use volume in engulfing structure का हुआ। Volume का I hope कि समझ में आया होगा। जो फर्स्ट वाली कैंडल होगी उसकी Volume कम होगी मेरी, यानी कि second candles volume should be greater than last one volume. जो लास्ट की Volume है उससे ज़्यादा की Volume हमारी सेकंड कैंडल की होनी चाहिए। ये एक तरह से रेजिस्टेंस पर रेजिस्टेंस के कंफर्म या फिर सपोर्ट पर सपोर्ट के कंफर्मेशन का काम आपका करेंगे। अब इंगल्फिंग में lower time frame, higher time frame and when engulf failed, इन तीन स्ट्रक्चर्स के ऊपर डिस्कशन हम करेंगे। तो इसके लिए अब जरूरत पड़ती है हमको charts की, तो सीधे charts पर चलते हैं और इस एक एक फॉर्मेशन को हम लोग चार्ट पर देखने की कोशिश करेंगे। क्रूड ऑयल के चार्ट में हमने एक कैंडल मार्क कर रखी है, ये वाली। एक तरह से तो ये बुलिश कैंडल है, फर्स्ट कैंडल मेरी बेरिश कैंडल है, जैसा भी हमने स्ट्रक्चर ड्रॉ किया था, एंड इसके बाद में हमारी सेकंड वाली कैंडल ने पूरी इस बेरिश कैंडल को इंगल्फ कर लिया है, अप साइड से भी और डाउन साइड से भी। एक सेकंड वर्ड या दूसरा नाम इसको दिया जाता है हाई वोलेटाइल कैंडल का, मतलब कि सेकंड कैंडल इतनी ज़्यादा वोलेटाइल है जिसने कि प्रीवियस कैंडल का हाई और लो दोनों ही ब्रेक किए हैं। कहा जाता है कि ये कैंडल्स मार्केट में बहुत कम फॉर्म होती है, लाइक अगर हंड्रेड फॉर्मेशंस में से एटी टाइम्स ये फॉर्म नहीं होगी एंड ट्वेंटी टाइम्स ये कैंडल्स फॉर्म हो जाती हैं।
जो भी स्ट्रक्चर हमें कम दिखाई पड़ता है वो उतना ही ज़्यादा चलता है, ये बात याद रखें। और जो सबसे ज़्यादा दिख रहा है हर पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट या फिर वन आवर के बाद में अगर वो फॉर्मेशन आपको दिख जा रही है, इसका मतलब कि उसके फेल होने के चांसेस भी उतने ही रहेंगे। इंगल्फ फॉर्मेशन ऐसी होती है जो बहुत कम देखने को मिलती है, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि फेल नहीं होती या इसमें स्टॉप लॉस नहीं जाता, जाएगा। आगे चल करके उसको देखते हैं। स्टॉप लॉस जाने के मतलब तब स्टॉप लॉस जाएगा जब वो फॉर्मेशन मेरी फेल्ड होती है, यानी कि ब्रेकआउट फेल्ड होता है। यहाँ पर देखिए एक तरह से इंगल्फ कैंडल बनी, प्राइस ने उसी कैंडल के अप साइड से ही अपना एक रेजिस्टेंस फॉर्म किया और मार्केट ने जैसे ही डाउन साइड का मोमेंटम दिखाया, प्राइस वहीं से नीचे की तरफ गिर गया। और जब क्रूड ऑयल्स में हम सेम कैंडल्स की Volume ओपन करते हैं तब देखिए क्या होता है। सेम चार्ट है, वॉल्यूम्स मेरी ओपन है, इनकी वॉल्यूम्स लास्ट कैंडल से ज़्यादा मेरी सेकंड कैंडल की Volume है, ये वाली कैंडल है, मतलब कि एक तरह से ये रेजिस्ट कर रही है मार्केट। यहाँ पर भी देखिए प्राइस ने क्या किया है, एक इंगल्फ कैंडल फॉर्म की है, Volume ज़्यादा है, मतलब कि ये एक तरह से रेजिस्टेंस का काम करेगी। मार्केट ने जैसे ही हमारी इन दोनों ही कैंडल्स के नीचे का मोमेंटम दिखाया, प्राइस सेम लेवल से नीचे की तरफ गिर गया। देखने वाली चीज़ क्या है कि प्राइस में भी वही स्ट्रक्चर बना जो कि हम लोगों ने अभी देखा, पढ़ा, और वॉल्यूम्स में भी सेम स्ट्रक्चर बना जो कि अभी हमने आपको बताया। Second volumes should be greater than last volume, second volume should be greater than last volume. और प्राइस में भी हाइस और लोज ब्रेक हो रहे हैं दोनों। बुलिश फॉर्मेशन होने के बावजूद प्राइस डाउन साइड का मोमेंटम दिखा रहा है। तो यही अभी हमने आपसे बताया था कि कोई भी फॉर्मेशन मेरी बुलिश या बेरिश नहीं होती, फॉर्मेशन फॉर्मेशन होगी और वो अपना काम करती ही करती है। अब ये H D F C bank का चार्ट है फाइव मिनट का, प्राइस बिल्कुल मेरे सपोर्ट लेवल पर है। लोज पर आकर के देखिए इसने क्या किया, इंगल्फ कैंडल फॉर्म कर दी। फर्स्ट कैंडल का हाई और लो दोनों ब्रेक हैं और नीचे वॉल्यूम्स को जब आप देखोगे तो यहाँ पर भी वॉल्यूम्स ज़्यादा हैं लास्ट कैंडल के एवज में। अब प्राइस ने जैसे ही हमारे इस रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर में जाकर के क्लोजिंग दी, इसके अंदर मोमेंटम हमने स्टार्ट हो गए। H D F C bank का ये लास्ट डे का ही चार्ट है, कोई बहुत पुराना चार्ट नहीं है। जब आप ओपन करोगे तो ये देखिए लास्ट डे का चार्ट है। काफ़ी अच्छे मोमेंटम प्राइस ने अपने सपोर्ट से ली। ये स्टॉक हमारी वॉच लिस्ट में था, बट मोमेंटम्स कुछ इस तरह के हो रहे थे कि हमें समझ में नहीं आया था, लेकिन एक सपोर्ट पर आ जाने के बाद में इस स्टॉक ने अच्छा मूव दिया। TELEGRAM CHANNEL पर भी आप लोगों के साथ हमने दो तीन स्टॉक्स अपने शेयर किए थे और हम भी एम एन एम को ही ट्रेड कर रहे थे उस दिन, तो एच डी एफ सी के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं किया था, बट इस स्टॉक ने अपने लेवल पर आकर के और स्ट्रक्चर्स का मोमेंटम सेम लेवल से दिखाया और एक अच्छा मोमेंटम हम लोगों को फॉलो किया। इसके बाद में दूसरा एग्जांपल लेते हैं। अब ये भी एल एन टी का चार्ट है ट्वेंटी टू जुलाई का। यहाँ पर बियरिश फॉर्मेशन है ना, कहने को तो ये बियरिश फॉर्मेशन है, लेकिन प्राइस ने देखिए क्या किया है, अप साइड की तरफ क्लोजिंग कर देने के बाद में कितनी अच्छी तरह से मार्केट ने हमारी इस फॉर्मेशन के ऊपर सपोर्ट लिया और सेम लेवल से प्राइस के मोमेंटम्स अप साइड की तरफ। ये प्राइस ऊपर ही क्लोज हुआ था, ये नीचे नहीं आया था। फॉर्मेशन आपको कहीं पर भी दिखती है, किसी भी जगह पर दिखती नहीं, ये बहुत अच्छा काम करेंगे। लेकिन एक्साइटमेंट में आकर के इसमें ऐसा भी नहीं है कि आप बड़ा बड़ा रिस्क लेने लग जाओ। बड़ा रिस्क आप ले सकते हो, लेकिन शुरुआत में पहले इस सिस्टम को बहुत अच्छी तरह से टेस्ट करना होगा, इसके ऊपर बिलीफ अपना सेट करना होगा हमें।
हमारा तो काम है हम आपको बताएंगे, समझाएंगे कितने अच्छे तरीके हो सकते हैं काम करने के, जो भी पॉसिबिलिटीज़ है सारी की सारी हम बताएंगे। लेकिन ऐसा नहीं कि जो चीज़ें हम बोल रहे हैं आप सीधे सीधे उसके ऊपर काम करते चले जाओ। पहले charts ओपन करो, बैक टेस्ट करो उसका, लाइव मार्केट में जाइए, लाइव मार्केट में उसका टेस्ट कीजिए। जब आपको पूरी तरह से कॉन्फिडेंस हो जाए तब जाकर के आप इसके ऊपर कोई रिस्क लोगे, कोई बड़ा रिस्क लोगे। बाकी जितने भी प्रीवियस पुराने जितने वीडियोस आप उनको सर्च करो, देखो कि क्या स्टाइल ऑफ ट्रेड हो सकता है Price Action का, डे टाइम फ्रेम की प्राइस की एनालिसिस क्या होगी, डे टाइम फ्रेम को कैसे रीड करेंगे, लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के कैसे प्राइस को रीड करेंगे। ये छोटे छोटे स्ट्रक्चर्स होते हैं। अभी इंगल्फिंग को हमने थोड़ी ना बनाया है, ये तो बहुत पुराना है। डिजिटल मीडिया पर charts आए भी नहीं थे, ये उससे पुरानी चीज़ें हैं, अभी तक चल रही हैं, ये सब क्लासिकल हैं। बस क्या है, इसका पॉइंट ऑफ व्यू देखना होगा। अब बार बार देखिए हम इसी शब्द पर घूम फिर कर आ जा रहे हैं, क्योंकि क्या है कि बुलिश बोल दिया तो प्राइस का ब्रेकआउट हम ऊपर की तरफ ही देख रहे हैं, बेरिश बोल दिया तो प्राइस का ब्रेकआउट हम नीचे की तरफ ही देख रहे हैं। तो ये सब भटकाव की चीज़ें हैं, मन में बोल बोल कर बैठा दी गई कि कुछ बुलिश टाइप का होता है, कुछ बेरिश टाइप का होता है, प्राइस ऊपर ही जाएगा, प्राइस ऐसा थोड़ी ना है। प्राइस अपना स्ट्रक्चर दिखा रहा है, उसका एक बेसिक नेचर क्या होता है प्राइस का, वो यहाँ पर आपको शो कर रहा है। आप उसको देखिए, समझिए क्या हो रहा है। वॉल्यूम्स इस लेवल पर ही आकर के क्यों इंक्रीज हो रही हैं, यहाँ पर वॉल्यूम क्यों इंक्रीज नहीं हो गई इस जगह पर, क्योंकि ये सपोर्टिव एरियाज हैं, सपोर्टिव पॉइंट्स हैं। अब एक सपोर्ट पर कौन है कि जो सेलिंग करेगा? हम तो सेल नहीं करते सपोर्ट पर, यहाँ पर तो बाइंग ही होती है। कौन होगा जो सपोर्ट पर सेलिंग करेगा? अगर हमें ये चीज़ देखनी कि सपोर्ट पर कोई सेल करा, अगर हमें उसके स्टॉप लॉस खाने का मौका मिल रहा है तो हम उसको लेंगे ना। उसमें जो आपका हेल्प करेगा ये स्ट्रक्चर्स होते हैं, फॉलोअप कीजिए उनको आप। प्राइस जैसे ही अपसाइड का मोमेंटम दे, कंफर्मेशन आपको दे, यहाँ पर आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो। जो भी आपके स्विंग्स होंगे वहां पर अपना स्टॉप लॉस लगाओ और यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करो। एक एग्जाम्पल अभी हम लेंगे फेल ब्रेकआउट का। अब ये वाला एग्जाम्पल इंटरेस्टिंग है। यहाँ पर देखिए पूरी अच्छी तरह से एक फॉर्मेशन फॉर्म हुई, वॉल्यूम भी मेरी इंक्रीज हो रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्राइस ने देखिए नीचे की तरफ ब्रेकआउट दिया, बट ये ब्रेकआउट मेरा फेल हो गया और जो सबसे पहली कैंडल थी मेरी ब्लैक कैंडल, प्राइस इसके नीचे निकला ही नहीं और यहाँ से सीधे ऊपर की तरफ चला गया। और हमारे रेजिस्टेंस को जैसे ही प्राइस ने ब्रेक किया, रिट्रेसमेंट और सीधे बूम हो गया प्राइस अपसाइड की तरफ। देखने वाली बात क्या होती है कि जब प्राइस हमारा इन पॉइंट्स पर आ जाए, ये पॉइंट्स आपके प्री डिसाइडेड होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि लोअर टाइम फ्रेम पर आप गए, कहीं पर भी आपने देखा कि बुलिश बन रही, बेरिश, कोई किसी भी तरह की फॉर्मेशन इंगल्फिंग फॉर्म हो रही, बस जिधर ब्रेक हुआ मार दिया ट्रेड। ऐसा नहीं करना है। देखिए दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। पहला, ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले हायर टाइम फ्रेम की एनालिसिस अपनी कर लेनी है, और ये वो लेवल्स होने चाहिए आपके कि जो प्री डिफाइंड हो। ऐसा नहीं है कि कहीं पर भी देख लिया हमने और ट्रेड यहाँ पर मार दिया। एक स्टॉक के अंदर आपके व्यूज़ क्या बन रहे हैं, पूरी अच्छी तरह से एनालाइज कर देना। ये सब छोटी छोटी फॉर्मेशन क्या है, ये एक तरह से टूल का काम करती है।
आपको एंट्री लेनी है उसमें ये आपकी मदद कर देंगे, लेकिन क्या सिर्फ एंट्री ही लेना ट्रेड करना होता है? एंट्री लेने से पहले एक स्टॉक को सिलेक्ट करना, स्टॉक को एनालाइज करना, उसको बाकी सभी सेक्टर्स के साथ जितने भी उसके स्टॉक्स हैं, सेक्टर के बाकी के स्टॉक के साथ जो आपकी वॉच लिस्ट में वो स्टॉक है उसको मर्ज करना, मर्ज करने के बाद में डे टाइम फ्रेम की रीडिंग करना, रीडिंग करने के बाद में उसका trend भी हम देखते हैं कि क्या करना है, बाई करना है। अब अगर हमें बाई करना है तो कोई एक लेवल ऑफ पॉइंट है जहां से हमें इसके अंदर बाइंग ही देखनी है। अब अगर किसी स्टॉक के अंदर आपको बाइंग देखनी हो और यहाँ पर आपकी इंगल्फिंग कैंडल फॉर्म हो रही है, क्योंकि आपको बाइंग करनी, इस वजह से आप सेल करने जाओगे ही नहीं, या अगर इस एक जगह पर आपको सेलिंग करनी तो प्राइस लाख आपको ऊपर की तरफ चला जाए, हमें बाइंग करना ही नहीं है, हम सिर्फ सेलिंग करेंगे। अब अगर प्राइस नीचे की दिशा तक गिर रहा है तो हम सेल करेंगे, अदरवाइज नहीं कर रहा तो हम छोड़ देंगे, उसको जाने देंगे, नहीं करेंगे बाई। अब इस कंडीशन में अगर हमें सिर्फ और सिर्फ बाइंग करनी है तो हम यहाँ पर बाई के लिए ही बैठे हैं, जैसे प्राइस ऊपर की तरफ निकलेगा हम बाई करेंगे, अदरवाइज अगर नीचे की तरफ जाना तो उसको जाने दीजिए। कौन सा पॉइंट अभी हमने आपको बताया कि ट्रेड वहीं से एग्जीक्यूट करना जो आपका प्री डिफाइंड लेवल हो, डे टाइम फ्रेम के लेवल से जो आपका सपोर्ट हो। जरूरी नहीं है डे टाइम फ्रेम का ही लेवल, आपका लोअर टाइम फ्रेम का ही बैक में जाकर के कोई एक एरियाज आपने मार्क कर लिए, उन एरियाज पर आकर के बैक में जाकर के एरियाज, इससे मेरा मतलब क्या है कि ये कुछ स्विंग पॉइंट्स हैं, ये मेरे कुछ स्विंग पॉइंट्स हैं, या यहाँ पर कुछ एक स्विंग पॉइंट्स हैं मेरे लोअर टाइम फ्रेम पर ही। अब इन स्विंग्स के पास में जैसे ही प्राइस मेरा ऊपर की तरफ निकलेगा हम यहाँ पर अपना ट्रेड मारेंगे। तो अब इस वाले लेवल पर जैसे ही प्राइस हमारा इंगल्फ बनाएगा, जैसे ही प्राइस मेरा इंगल्फिंग कैंडल फॉर्म करेगा Volume के साथ में, हम यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। क्या करना है, प्राइस मेरा अप trend में है, अप trend के ट्रेड ही एग्जीक्यूट होंगे यहाँ पर। I hope कि समझ में आया होगा, कोई इतनी बहुत ज़्यादा डीप चीज़ नहीं, बहुत सिंपल लैंग्वेज में और बहुत सिंपल सी चीज़ हमने आपको बताई। आपको डे टाइम फ्रेम का भी एक एग्जांपल दिखाते हैं। ये देखिए, डे टाइम फ्रेम पर भी हमने जो मार्किंग की है वो इंगल्फ कैंडल से ही हमने मार्क किया है। प्राइस का ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। जब प्राइस हमारा हमारे इस रेजिस्टेंस लेवल पर आएगा हम यहाँ पर तब ट्रेड अपना एग्जीक्यूट करेंगे। जब प्राइस हमारा इस लेवल पर आएगा हम यहाँ से तब अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। इंगल्फ बन जाने के बाद में देखिए प्राइस हमारा नीचे की तरफ है। जब प्राइस हमारे लेवल के नीचे रहेगा हमें शॉर्ट सेलिंग ही करनी है, और प्राइस हमारा डे टाइम फ्रेम के इस वाले लेवल पर रहेगा हम इसके अंदर बाइंग करेंगे। यानी कि ट्रेड एग्जीक्यूट करने की जो हमारी जगह बनेगी वो ये वाली होगी। जब प्राइस हमारा हमारे इस लेवल को टच करेगा तभी हम इसके अंदर बाइंग करेंगे। मतलब अब इंगल्फिंग भी हमें जो देखनी है वो इस लेवल से ही देखनी है। हमको मालूम है कि प्राइस ने रेजिस्टेंस ब्रेक किया है, रिट्रेसमेंट बाइंग करना है हमको। सेलिंग करनी तो, तो लेवल के नीचे सेल करेंगे ना, सेलिंग करनी है मतलब कि लेवल के नीचे ही सेल करेंगे। अब इस कैंडल का लो है, देखिए ये मेरा सपोर्ट पॉइंट है। अब अगर हमें सेल आउट करना है प्राइस को तो सेम लेवल से करेंगे। इंगल्फिंग देखनी है, सेलिंग करना है, मतलब अब इंगल्फ का जो ब्रेकआउट भी होना चाहिए लोअर टाइम फ्रेम पर वो नीचे की तरफ ही होना चाहिए। तो इस तरह से मालूम होना चाहिए पहले से कि डे टाइम फ्रेम के लेवल्स मेरे कौन से हैं, करना क्या है हमको उसके अंदर, आपकी ओवरऑल एक एनालिसिस क्या बन रही है उस स्टॉक के अंदर, तब जाकर के हम कोई भी अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। I hope कि समझ में आया होगा जो भी पॉइंट्स अभी हमने आपको समझाए हैं।
लोअर टाइम फ्रेम पर रीडिंग, हायर टाइम फ्रेम की रीडिंग, वॉल्यूम्स को लेकर के भी हमने जो पॉइंट्स आपको बताए वो सारे बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। आप इसको मार्केट में जाओ, टेस्ट करो, टेस्ट नहीं बोलेंगे, आप मार्केट में इसका अभ्यास करो, प्रैक्टिस करो। जितना समय आप मार्केट को दोगे उतना ही अच्छा है। किसी तरह का कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, आप कमेंट बॉक्स में टाइप करो, ज़रूर से ज़रूर उसका रिप्लाई करेंगे। थैंक्स। एंड TELEGRAM CHANNEL भी आप मेरा ज्वाइन कर सकते हो। लाइव मार्केट में जितना हो सकता है मेरी तरफ से पूरा प्रयास रहता है कि आपको एक सपोर्ट बना रहे हैं मेरी तरफ से। स्टॉक हो गए, उनके लेवल्स हो गए, अब आपका सेलिंग करनी है, बाइंग करनी है, कुछ भी एक ओवरऑल जो मेरा व्यू है वो वहाँ पर हम शेयर करते रहते हैं। तो आप TELEGRAM CHANNEL भी ज्वाइन कर सकते हो, बहुत हेल्प उससे भी आपको मिल सकती है। थैंक यू एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में, यानी कि मंडे कल ही मिलेंगे। So we will meet again.